हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Agrifi Study में। एंड आज की video में हम बात करेंगे कैलकुलेशन ऑफ Fertilizer quantity के बारे में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Fertilizer की क्वांटिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। इसमें मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि कितनी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स इस एक्सरसाइज के अंतर्गत आती हैं एंड हर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को हम किस प्रकार से सॉल्व करें। तो फ्रेंड्स, video को आप लास्ट तक देखते रहिएगा, ये video बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड नॉलेजेबल होने वाली है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यदि आपने video को कहीं भी स्किप किया और कोई भी स्टेप आपने मिस कर दिया तो आप पूरी कंप्लीट जानकारी नहीं ले पाएंगे एंड जो भी आपके क्वेश्चन आप एग्जाम के अंतर्गत करोगे तो उसमें क्वेश्चन को गलत होने के जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा होंगे। तो इसीलिए आप video को यदि कंप्लीट वॉच करेंगे तो आप Fertilizer से रिलेटेड जितनी भी एक्सरसाइज हैं, ठीक है, वो बहुत ही आसानी से कर पाएंगे एंड कोई भी आपकी गलती उस पर्टिकुलर एक्सरसाइज या क्वेश्चन में नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बताऊं कि इसमें कितनी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स आती हैं, ठीक है। तो इस एक्सरसाइज के अंतर्गत मैं आपको बताऊं तो तीन न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स इसके अंतर्गत आती हैं, जिसमें कि फर्स्ट है हमारी कि आपको बेसिक से, ठीक है, एक बेसिक क्वेश्चन रहता है जिसमें आपसे पूछा जाता है कि 150 किलोग्राम नाइट्रोजन चाहिए और आपके पास यूरिया से वो कंप्लीट करानी है, ठीक है। तो आप सीधे सीधे निकाल देंगे, यूरिया में 46% नाइट्रोजन पाया जाता है, ठीक है। तो आप सीधा सीधा कैलकुलेशन कर देंगे, 46% प्रेजेंट इन 100 किलोग्राम और 1 kilogram present in 100 upon 46 and 150 kilogram present in, तो इसके लिए आपको 100 अपॉन 46 इंटू 150 कर देंगे, ठीक है। क्वांटिटी ऑफ यूरिया निकल करके आ जाएगी। तो एक तो ये इसमें न्यूमेरिकल प्रॉब्लम होगी, ठीक है। एंड दूसरी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम ये है कि आपको एक फील्ड में 150 kilogram nitrogen and 50 kilogram potash and 50 kilogram phosphorus देनी है। आपके पास Fertilizer हैं urea, DAP and muriate of potash, ठीक है। तब आप लोग क्या करते हैं, यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट एक गलती कर देते हैं कि पहले वो क्वांटिटी ऑफ यूरिया निकाल लेते हैं, उसके बाद क्वांटिटी ऑफ डीएपी निकालते हैं एंड उसके बाद क्वांटिटी ऑफ एमओपी निकालते हैं। यहीं पर आपका जो क्वेश्चन है वो गलत हो जाता है। तो आपको सही वे में किस तरह से निकालना है, सबसे पहले आपको निकालना है क्वांटिटी ऑफ डीएपी, ठीक है, क्योंकि डीएपी में दो इंग्रेडिएंट होते हैं, एक तो इसमें 18% नाइट्रोजन होती है एंड 46% फास्फोरस रहती है। तो आपको सबसे पहले क्वांटिटी ऑफ डीएपी निकालनी है ऐसे केस के अंदर। तो जैसे ही आप क्वांटिटी ऑफ डीएपी को कैलकुलेट कर लेंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया पहले आपने यूरिया की क्वांटिटी करी, उसी हिसाब से तो जो क्वांटिटी ऑफ डीएपी आएगी उसमें आप फिर 18% नाइट्रोजन पाई जाती है, तो आप नाइट्रोजन की क्वांटिटी निकाल लेंगे। ठीक है, तो नाइट्रोजन की क्वांटिटी बेसिकली आपको जो भी आपके पास डीएपी क्वांटिटी आए तो आप नाइट्रोजन परसेंटेज निकालना आप जानते ही होंगे कि जो भी आपके पास है उसका आपको जितना भी परसेंट निकालना है, जैसे कि फॉर एग्जांपल डीएपी का 18% निकालना है, तो यदि आपके पास 100 किलोग्राम डीएपी आई तो 100 इंटू एटीन अपॉन हंड्रेड कर देंगे और जो भी आपका आंसर आएगा वो आपकी क्वांटिटी ऑफ यूरिया या नाइट्रोजन उसके अंतर्गत हो जाएगी। ठीक है, एंड उसके बाद जो डीएपी में नाइट्रोजन निकल के आए उसको आप टोटल नाइट्रोजन में से माइनस कर देंगे एंड माइनस करने के बाद में रेस्ट जो नाइट्रोजन है वो आप यूरिया से देंगे, तब आपको क्वांटिटी ऑफ यूरिया निकालनी है, देन क्वांटिटी ऑफ एमओपी आप निकाल लीजिए, आपका आंसर बिल्कुल भी सही जाएगा। ओके, एंड थर्ड जो numerical problem आती है वो आती है, वो यहाँ पर एक क्वेश्चन के माध्यम से आप देख लीजिए, इसमें आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। ठीक है, क्योंकि video बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो मैं आपको ये क्वेश्चन साथ ही साथ बता देता हूँ जो कि थर्ड numerical problem है। तो इस क्वेश्चन में आप देखिए, work out the requirement quantity as of F Y M, urea, S S P and potassium sulphate. Is the recommendation dose is 150 kilogram nitrogen, 50 kilogram potash and 50 kilogram phosphorus, and 25% should be 25% nitrogen should be applied through F Y M. इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है कि एक पर्टिकुलर क्रॉप है जिसमें हमें 150 kilogram nitrogen, 50 kilogram phosphorus and 50 kilogram potash देनी है, जिसमें से 25% जो नाइट्रोजन है वो हमें F Y M farm yard manure के थ्रू देनी है, जिसको हम देसी खाद बोलते हैं। ठीक है, तो अब चलते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ। तो सबसे पहले हमें इसमें क्या कैलकुलेट करना है, 25% nitrogen should be applied through F Y M. ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्वांटिटी ऑफ वो नाइट्रोजन निकालनी पड़ेगी जो हमें एफ वाई एम से देनी है। तो सबसे पहले हम 150 किलोग्राम टोटल नाइट्रोजन है उसका 25% निकालेंगे, तो 150 फिफ्टी इंटू ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड, तो ये निकल के आया 37.5 kilogram nitrogen applied through F Y M. ठीक है, बात कर लेते हैं कंपोजिशन ऑफ एफ वाई एम की। तो एफ वाई एम के अंतर्गत point five percent nitrogen, point two five percent phosphorus and point five percent potash पाया जाता है। तो दूसरे स्टेप में calculate the quantity of F Y M. इसमें आप देखिए point five kilogram nitrogen present in hundred kilogram of F Y M, तो एक kilogram nitrogen present in hundred upon point five kilogram F Y M, तो सैंतीस point five kilogram nitrogen present in hundred गुणे सैंतीस पॉइंट फाइव अपॉन पॉइंट फाइव। इसकी जब हमने कैलकुलेट करी तो वो निकल के आया यहाँ पर पचहत्तर सौ किलोग्राम एफ वाई एम, जो कि क्विंटल में फिफ्टी seventy five quintal F Y M. अब ट्वेंटी फाइव परसेंट जो नाइट्रोजन थी, जो कि थी सैंतीस दशमलव फाइव किलोग्राम, उसको एफ वाई एम से देने के लिए हमें पचहत्तर क्विंटल एफ वाई एम की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। अब हमने पचहत्तर क्विंटल जो एफ वाई एम फील्ड में दिया है उसके अंतर्गत कुछ पोटास भी होगी एंड कुछ फास्फोरस भी होगी। तो सबसे पहले हम क्या कैलकुलेट करेंगे कि कितनी फास्फोरस एंड पोटास हमें एफ वाई एम से मिल जाती है। तो थर्ड स्टेप रहेगा हमारा calculate the phosphorus quantity present in F Y M. तो इसमें आप देखिए hundred kilogram F Y M having point two five kilogram of phosphorus, एक kilogram F Y M having point two five upon hundred kilogram phosphorus and पचहत्तर सौ kilogram F Y M having point two five into पचहत्तर सौ अपॉन हंड्रेड, पॉइंट से पॉइंट हटाए दो जीरो बढ़ा लिए एंड इसकी जब हमने कैलकुलेशन करी तो ये निकल के आया eighteen point seven five kilogram phosphorus. तो eighteen point seven five का किलोग्राम फास्फोरस हमें एफ वाई एम से मिल जाएगी, ठीक है। अब चलते हैं फोर्थ नंबर की कैलकुलेशन की तरफ, जो कि हम करेंगे calculate potash quantity present in F Y M, ठीक है। तो इसमें आप देखिए hundred kilogram F Y M having point five kilogram potash, एक kilogram F Y M having point five upon hundred kilogram potash and पचहत्तर सौ kilogram F Y M having point five upon hundred into पचहत्तर सौ। तो इसकी जब हमने पूरी कैलकुलेशन करी तो ये निकल कर आया सैंतीस दशमलव पाँच किलोग्राम पोटास, ठीक है। तो thirty seven point five kilogram potash हमें एफ I am से मिल गई। अब हमें क्या करना है कि जो एफ I am हमने फील्ड में दे दिया उससे हमें जो जो चीज़ें मिली उनको एक बार टोटल क्वांटिटी में से माइनस कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए calculate rest quantity of N P K. तो टोटल क्वांटिटी थी हमारे पास 150, 50 एंड 50। अब 150 में से 37.5 किलोग्राम हम एफ वाई एम से दे चुके हैं, तो टोटल जो रेस्ट क्वांटिटी ऑफ नाइट्रोजन हमारे पास बची एक सौ बारह point five kilogram and phosphorus की बची thirty one point two five kilogram and potash बचा 12.5 किलोग्राम, ठीक है। तो अब ये जो क्वांटिटी है one one two point five kilogram, thirty one point two five kilogram and twelve point five kilogram, ये हमें देनी है urea, single super phosphate and potassium sulphate से। तो अब सिक्स स्टेप में हम क्या करेंगे, calculate the quantity of urea, ठीक है। यूरिया की क्वांटिटी को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए 46 kilogram nitrogen present in 100 kilogram urea and 1 kilogram nitrogen present in 100 upon 46 kilogram of urea and 112.5 kilogram nitrogen present in 100 upon 46 into one one two point five. जब हमने इसको पूरी तरह से कैलकुलेशन की तो निकल कर आया twenty two hundred forty four point five six kilogram यूरिया, ठीक है। तो इसके लिए आप 244 किलोग्राम यूरिया मार्केट से परचेज करेंगे, जिसमें आपको 112.5 किलोग्राम नाइट्रोजन मिल जाएगी, ठीक है। तो ये एक्चुअल यूरिया की क्वांटिटी निकल करके आई। एंड अब हम चलेंगे quantity of single super phosphate calculate करेंगे। तो इसमें आप देखिए 16 kilogram phosphorus present in 100 kilogram SSP, 1 kilogram phosphorus present in 100 upon 16 kilogram of SSP, 31.25 kilogram phosphorus present in 100 into 31.25 upon 16 kilogram of phosphorus SSP। तो हमने यहाँ पर क्या किया कि पॉइंट हटाए एंड दो जीरो नीचे बढ़ाए एंड दो जीरो से दो जीरो काट दी, ठीक है। तो इकतीस पच्चीस अपॉन सिक्सटीन किया तो one ninety five point thirty one three one kilogram हमारे पास यहाँ पर एसएसपी निकल के आई, जिसको कि हमने one ninety five kilogram SSP कर लिया, ठीक है। आपको एक सौ पंचानवे kilogram single super phosphate market से परचेज करनी पड़ेगी thirty one point two five kilogram of phosphorus की रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए। एंड लास्ट स्टेप है calculate the quantity of potassium sulphate. अब जो पोटेशियम सल्फेट में क्या रहता है, 43% पोटास पाई जाती है, ठीक है। तो 43 kilogram potash present in 100 kilogram of K two S O four, एक kilogram potash present in 100 upon forty three kilogram of K two S O four and twelve point five kilogram potash present in 100 into twelve point five upon forty three, point हटाया, एक जीरो बढ़ाया, एक जीरो से एक जीरो काट दिया, तो वन ट्वेंटी फाइव इंटू टेन किया तो ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी आ गया, ठीक है। Twelve hundred fifty upon forty three, twenty nine point zero six, तो टोटल आया यहाँ पर twenty nine kilogram K two S O four, ठीक है। तो यदि हमें ट्वेल्व पॉइंट फाइव किलोग्राम जो पोटास है उसको पूरी करने के लिए twenty nine point twenty nine point zero six kilogram जो पोटेशियम सल्फेट है उसको मार्केट से परचेज करना पड़ेगा, ठीक है। अब नाइन जो स्टेप है उसमें हमने टोटल क्वांटिटी लिखी है यहाँ पर कि 150 kilogram nitrogen and 50 kilogram potash and 50 kilogram phosphorus को देने के लिए, जिसमें कि 25% जो नाइट्रोजन है वो हमें एफ वाई एम से देनी है। तो हमें कितनी quantity of urea, S S P and potassium sulphate चाहिए, तो वो हमने यहाँ पर लिख लिया है। तो टोटल एफ वाई एम हमें चाहिए पचहत्तर सौ किलोग्राम, जिसको कि हम पचहत्तर क्विंटल बोल सकते हैं। यूरिया two point four four quintal या दो सौ चवालीस किलोग्राम, एस एस पी एक सौ पचानवे किलोग्राम या one point nine five quintal and K two S O four उनतीस किलोग्राम आपको चाहिए, ठीक है, ट्वेंटी नाइन किलोग्राम। इस वीडियो में कोई यदि आपको कहीं भी इस video में कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं एंड Telegram पर भी, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि video आपको अच्छी लगी होगी। यदि video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, शेयर करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें एंड channel को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो।